हेलो दोस्तों, अब हम डिस्कस करेंगे आपका electric potential को। तो electric potential आपका देखते हैं, फिर आपका नेक्स्ट टॉपिक हम इसमें देखेंगे potential difference. तो पहले हम डिस्कस कर लेते हैं electric potential के बारे में। अब देखो, electric potential को डिस्कस करने से पहले हम दो चार्ज आपका एज्यूम करते हैं कि हमारे पास में दो चार्ज हैं। एक चार्ज आपका मान लीजिए ये है, एक चार्ज आपका ये हो गया। इस चार्ज को हमने बोला भाई ये चार्ज आपका Q1 और यहां पे आपका कहीं पे दूसरा चार्ज है और इसको हम बोलते हैं Q2, ठीक है। अब दोनों चार्ज में आपका क्या है, चार्ज Q1 बड़ा है आपका चार्ज किससे, Q2 से, यानी कि Q1 charge का मैग्नीट्यूड Q2 charge से आपका क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा। ये हमने अपनी तरफ से मान लिया है। अब जब आपने चार्ज को यहां पे प्लेस किया तो इसका मतलब इस चार्ज के चारों तरफ आपकी क्या सेटअप हो गई, एक फील्ड आपने, आपने बना दी यहाँ पे, या फिर आपका आप कहें कि चार्ज अपने चारों तरफ क्या बना लेगा, फील्ड आपका बना लेता है। तो मान लीजिए ये चार्ज की क्या हो गई, एक फील्ड हो गई, इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। अब दूसरा चार्ज भी आपका ऐसे ही करेगा, लेकिन दूसरे चार्ज का मैग्नीट्यूड पहले वाले चार्ज से क्या है, आपका कम है। तो इसका मतलब Q2 भी आपकी फील्ड बनाएगा, लेकिन कम फील्ड बनाएगा। जैसे अगर मान लीजिए इसकी रेंज यहां तक है तो इसकी रेंज सिर्फ इतने ही डिस्टेंस तक है, यानी कि इसकी जो फील्ड आएगी उसको हम यहां तक देख सकते हैं और इसकी जो फील्ड को यहां तक ही महसूस कर सकते हैं। तो ये आपका हुआ। अब अगर हम Q2 charge को, Q2 charge आपका मान लीजिए किसी और डिस्टेंस के ऊपर आपने प्लेस किया हुआ है, तो यहां पे अगर हम Q2 charge को Q1 charge की फील्ड के कांटेक्ट में लेके आएंगे, तो जब हम इसको उठा के यहां पे बना दें, यानी कि अगर आपने इस Q2 charge को कहां पे प्लेस किया, यहां पे आपने प्लेस कर दिया, तो यहां पे जैसे हम इसको प्लेस करेंगे तो ये अपनी फील्ड के साथ में आएगा। अब क्या होगा जी इसमें, अब इसके अंदर आपका क्या करेगा ये, ये Q1 charge की फील्ड और ये आपकी किसकी, Q2 charge की फील्ड, क्योंकि हम इसको उठा के यहां से इस पोजीशन पे लेके आए। अब हमने पढ़ा था पहले लेक्चर के अंदर कि दो सेम चार्ज आपके क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। तो रिपेल करने का मतलब ये चार्ज इस चार्ज को दूर भगाने की कोशिश करेगा, यानी कि इन दोनों के बीच में फोर्स आपका लगेगा और इस फोर्स को हम कौन सा फोर्स बोलेंगे, force of repulsion, force of repulsion. अगर ये आपका नेगेटिव होता तो यहां पे आपका हो जाता फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। तो अब देखो हमने क्या किया, एक चार्ज Q2 था उसको हम इस पोजीशन पे ले आए। इस पोजीशन पे जैसे ही हम आपका लेके आएंगे तो यहां पे हमने क्या किया, कुछ वर्क डन किया। अब इस work done per unit charge को ही हम क्या बोलते हैं, आपका पोटेंशियल आपका बोलते हैं। तो यहां से electric potential की आपकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी, आइए जरा वो देखते हैं। तो यहां से electric potential आपका हो जाएगा work done Work done in moving a charge from any position to any position की जगह हम इसको ऐसा समझ लेते हैं, मान लीजिए ये किसी पोजीशन पे प्लेस्ड है आपका इंफिनिटी पोजीशन पे, तो इंफिनिटी पोजीशन से हमने कहां पे लेके आए, एट सम पर्टिकुलर पॉइंट पे आपका लेके आए हैं, तो तब आपका जो वर्क डन हुआ उसको हम बोलेंगे आपका electric potential. तो work done in moving a charge from infinity, infinity पे मान लीजिए आपका ये चार्ज था Q2 to that point, ठीक है, इस पॉइंट पे आपका लेके आने के लिए जो आपने वर्क डन किया उसको आपका क्या बोलेंगे, electric potential. अब electric potential आपका क्या हो जाएगा, जरा देखिए, electric potential this is equal to work done, work done by a charge, इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट कर देंगे, तो ये आपका हो जाएगा क्या, electric potential. अब जरा हम इसका देख लेते हैं what is the unit of this electric potential, इस पोटेंशियल की यूनिट आपकी क्या होगी। तो वर्क डन को हम किसमें मेजर करते हैं, वर्क डन को हम मेजर करते हैं जूल्स के अंदर, तो ये आपका हो गया जूल्स में। और चार्ज की यूनिट आपकी क्या होती है, कूलम्ब, ये हमने देखा था आपका पहले, तो जूल्स पर कूलम, और ये आपका क्या हो जाएगा, पोटेंशियल। तो पोटेंशियल को हम रिप्रेजेंट करते हैं यहां पे वोल्ट की टर्म्स में, ठीक है। तो या तो हम बोले इसको electric potential को क्या, जूल्स पर कूलम, या फिर हम इसको बोले पोटेंशियल को क्या, वोल्ट, ठीक है, ये आपका रहेगा सेम। अब जरा हम देख लेते हैं कि एक वोल्ट आपका कितने के बराबर होगा। तो अगर हम एक वोल्ट को डिफाइन करना है तो वन वोल्ट को हम लिखेंगे इसमें कि वन जूल ऑफ वर्क, एक जूल का कार्य आपने किया और किसमें किया, एक कूलम्ब के चार्ज को लेके आने के लिए जो कार्य किया उसको हम बोलेंगे आपका वन वोल्ट। तो one joule of work is done in moving, in moving one coulomb of charge from infinity to a point, ठीक है। एक जूल का आपने वर्क किया इंफिनिटी से और कहां पे लाने के लिए, इंफिनिटी से एक पर्टिकुलर पॉइंट पे लाने के लिए जो भी आपने वर्क किया उसको हम बोलेंगे आपका क्या, वन वोल्ट। तो ये आपकी हो जाएगी किसकी डेफिनेशन, वन वोल्ट की डेफिनेशन। और यहां से हमने समझा कि आपका electric potential आपका क्या होता है। अब हम देखते हैं आपका electric potential difference किसको बोलते हैं और इन दोनों के अंदर आपका क्या-क्या कंफ्यूजन होता है आपका, इन दोनों के अंदर आपका क्या-क्या, अ, डिसिमिलरिटी है या फिर क्या ये दोनों आपके सेम है। आइए अब हम नेक्स्ट आपका जानते हैं इसमें। तो अब हम इसमें देखेंगे potential difference आपका क्या होता है। तो नेक्स्ट आपका potential difference, potential difference को हम हिंदी में बोलते हैं आपका विभवांतर। तो यहां से potential difference का मतलब आपका जानने की कोशिश करते हैं। तो जैसे कि इसका नाम है, इसका नाम, नाम के अंदर आपका क्या है, potential difference. तो दो electric potential के बीच में जो डिफरेंस होगा उसको हम बोलते हैं आपका potential difference. तो यहां से the difference, the difference between two electric potential, दो electric potential के बीच में जो आपका डिफरेंस होगा उसी को हम क्या बोलेंगे, आपका potential difference आपका बोलेंगे। अब इसका मतलब आपका क्या हुआ, यहां से सीधा सीधा अगर हम बात करें तो electric potential को ही हम समटाइम्स बोल देते हैं potential difference, समटाइम्स बोल देते हैं आपका potential difference. इसका मतलब आपका क्या हुआ कि जैसे हमने पोटेंशियल के अंदर देखा था work done in moving a charge from infinity to that point, है ना, तो ये हमने देखा electric potential के अंदर। अब हम इसमें potential difference के अंदर आपका देखते हैं। तो यहां से एक चार्ज आपका कितना वर्क करेगा एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने के लिए, इसको हम बोलेंगे आपका क्या, potential difference. तो यहां से potential difference को हम बोल सकते हैं the work done, the work done in moving a charge, in moving a charge from one point to one point to other point. एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाने के लिए जो आपका चार्ज वर्क डन करेगा उसको हम बोलेंगे आपका क्या, potential difference. इसको बोलेंगे आपका क्या, potential difference. इसको बेटर समझने के लिए हम फिर से आपका सेल को कंसीडर करते हैं। तो मान लीजिए आपके पास में एक सेल है, तो सेल के ऊपर आपका क्या होगा, जहां पे आपका ऐसा निशा-, ऐसा आपका सिंबल देखने को मिलेगा वहां पे पॉजिटिव और यहां पे नेगेटिव। अब देखो जरा, इस सेल को मुझे बनाने में टाइम लगा है ना, तो अब इसकी बजाय हम क्या करेंगे, ये तो सेल आप लोग जो देखते हो, अब इसकी कुछ ना कुछ रिप्रेजेंटेशन होती है आपकी इलेक्ट्रिकल के अंदर। तो हम पहले उस रिप्रेजेंटेशन को जान लेते हैं कि रिप्रेजेंटेशन आपकी क्या होगी। तो यहां से इसकी जो रिप्रेजेंटेशन आपकी आएगी वो आपकी होगी ऐसी, यहां पे ऐसे हम इसको ड्रॉ करते हैं। ये आपका किसका रिप्रेजेंटेशन है, this is the representation of cell. ये आपकी किसकी रिप्रेजेंटेशन है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ of a cell. Cell को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। और यहां पे अब पॉजिटिव और नेगेटिव कैसे बताते हैं, जहां पे आपको ये, ये जो आपका लार्ज आपका, अ, नजर आ रहा है इसको हम बोलेंगे पॉजिटिव, और जहां पे आपका स्मॉल नजर आ रहा है इसको हम बोलेंगे आपका क्या, नेगेटिव। ये रिप्रेजेंटेशन आपकी किसकी हो जाएगी, सेल की। अब आगे जब भी मैं सेल की बात करूंगा तो इसका मतलब हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, इसके बारे में, है ना। ये हम ड्रॉ करेंगे और बात हम किसकी करते हैं, इसकी ही बात करते हैं। तो यहां पे जो भी आपका potential difference होगा उसको हम ऐसे रिप्रेजेंट कर देंगे, ठीक है। अब देखो जरा, इन दोनों पॉइंट्स के बीच में, इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो डिफरेंस आपका है इसी को हम बोलते हैं आपका सरल भाषा में potential difference. इसको हम क्या बोलते हैं, potential difference आपका बोलेंगे। अब यहां पे जैसे मान लीजिए आपके पास में एक सेल है 1.5 वोल्ट का, ये आपका कितने वोल्ट का है, 1.5 वोल्ट का, या फिर आप समझो 5 वोल्ट का है, या फिर हम कहते हैं भाई 5 वोल्ट का आपका क्या है, सेल है। इसका मतलब आपका क्या हुआ कि ये जो आपने यहां पे ड्रॉ किया है इस सेल को, इसके अंदर potential difference है पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल्स में कितना, 1.5 वोल्ट का। इसके अंदर कितना potential difference है आपका, 1.5 वोल्ट का। अगर ये आपका 5 वोल्ट का होगा तो इसके अंदर कितना डिफरेंस है, 5 वोल्ट का आपका डिफरेंस है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं आपका पॉजिटिव टर्मिनल और इसको आपका क्या बोलेंगे, नेगेटिव टर्मिनल। इसको बोलते हैं आपका कौन सा टर्मिनल, पॉजिटिव टर्मिनल, और इसको हम बोलते हैं आपका नेगेटिव टर्मिनल। इस तरीके से हम इसको समझ भी सकते हैं। सिमिलरली यहां पे इसकी जो रिप्रेजेंटेशन है पॉजिटिव वाले की वो आपकी ये वाली है, और इस नेगेटिव वाले की रिप्रेजेंटेशन आपकी क्या है, ये वाली। अब जरा हम इसमें जान लेते हैं, ये तो आपने देख लिया सेल के बारे में, सेल की रिप्रेजेंटेशन क्या होती है। अब जरा हम इसको बनाने की कोशिश करते हैं किसमें, आपके सर्किट के अंदर। मतलब हम इसमें देखते हैं कि कैसे आपका चार्ज एक जगह से दूसरी जगह पे जाता है। तो देखो इसको आपने ड्रॉ किया, सेल की रिप्रेजेंटेशन को आपने बनाया ऐसे, ये आपका हो गया सेल, यहां पे आपका पॉजिटिव और यहां पे आपका क्या हो जाएगा, नेगेटिव आपका आ जाएगा। अब जरा हम इसमें देखते हैं आपका कि कैसे ये आपका वर्क करता है। तो इसके लिए देखिए, मान लीजिए आपने क्या किया, एक बल्ब आपका लगा दिया यहां पे। तो बल्ब आपका जैसे ही लगाएंगे, जैसे ये आपका मान लीजिए इलेक्ट्रिक बल्ब हो गया, ठीक है। अब बल्ब आपने इसके अक्रॉस लगा दिया। अब बल्ब जैसे हम आपका लगाएंगे तो यहां पे आपका क्या होगा, बल्ब आपका ग्लो करना शुरू कर देगा। बल्ब आपका ग्लो हुआ है तो इसका मतलब आपका चार्ज फ्लो हुआ है। अब चार्ज कैसे फ्लो होगा वो जरा हम जान लेते हैं। देखो यहां से अगर हम इसमें देखें तो नेगेटिव का मतलब आपका क्या हुआ कि यहां पे नेगेटिव जो आपके चार्जेस हैं उनकी वैल्यू ज्यादा है, यानी कि उनका मैग्नीट्यूड ज्यादा है, यानी कि हम इसको क्या बोलेंगे, यहां पे जो नेगेटिव है इसका मतलब वैल्यू, अ, हायर कंसंट्रेशन है यहाँ पे, हायर कंसंट्रेशन है किसकी, हायर कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की कंसंट्रेशन ज्यादा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन कंसंट्रेशन क्या है यहाँ पे ज्यादा, इसीलिए इसको क्या बनाया हमने, नेगेटिव, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर आपका कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज आपका होता है। और यहाँ पे जो आपने पॉजिटिव बनाया है, यहाँ पे हम समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो कंसंट्रेशन है वो आपकी लो है, किसके कंपैरिजन में, लो कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इसीलिए आपका क्या है, पॉजिटिव चार्ज आपका ज्यादा है यहाँ पे। तो इसका मतलब फ्लो ऑफ चार्ज होगा, और कैसे होगा आपका फ्लो ऑफ चार्ज आपका कैसे होगा, देखिए यहाँ नेगेटिव से आपके इलेक्ट्रॉन्स आएँगे और इस सेल के थ्रू होते हुए, सॉरी इस बल्ब के थ्रू आपका जाते हुए आपका वापस कहां तक पहुंच जाएंगे, ये सेल तक आपके वापस पहुंच जाएंगे। यानी कि नेगेटिव से चले इलेक्ट्रॉन्स और पॉजिटिव के पास में आ गए, यानी कि हम क्या कह सकते हैं, the charge will flow from higher concentration of electrons to lower concentration of electrons. यानी कि आपके चार्ज क्या कर रहा है यहाँ पे, फ्लो कर रहा है एक पोजीशन से, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे। तो इसका मतलब यहाँ पे आपका क्या हो गया, आपका हो गया potential difference. तो इसीलिए मैंने आपको बताया इसको हम क्या बोलते हैं, potential difference बोलते हैं, ठीक है। इसको हम क्या बोलेंगे आपका पॉजिटिव और नेगेटिव को potential difference आपका बोल देते हैं, या फिर समटाइम्स हम इसको बोल सकते हैं voltage. इसको क्या बोलेंगे आपका, voltage भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया किसके बारे में, potential difference के बारे में। अब इसकी यूनिट हम जानने की कोशिश करते हैं कि इसकी यूनिट आपकी क्या होगी। तो यहां से जब हम इसकी यूनिट देखेंगे तो देखो आपने क्या किया भाई, potential difference के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो potential difference it is equal to, it is equal to work done, work done per unit charge. ये भी आपका वही हो गया कि भाई एक चार्ज ने कितना वर्क डन किया, इसको बोलेंगे क्या, potential difference. और इसकी भी यूनिट आपकी क्या होती है, जैसे मैंने आपको बताया इसको हम क्या बोलते हैं, voltage, और इसकी शॉर्ट फॉर्म आपकी क्या हो गई, वोल्ट आपकी शॉर्ट फॉर्म हो जाएगी यहां से। और वर्क डन आपका क्या हो गया, this is equal to joules per coulomb. ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा वोल्ट के बारे में, या फिर हम इसको बोले this is the unit of potential difference. ये आपकी कौन सी यूनिट होती है, this is the SI unit, SI unit of potential difference, ठीक है। अब ये हमने देखा potential difference के बारे में। अब जरा हम इसमें देख लेते हैं कुछ क्वेश्चंस आपके कि किस तरीके से potential difference आपका क्रिएट होता है, इसी के रिगार्डिंग आपके कुछ क्वेश्चन देखते हैं। अब दोस्तों हम इसमें देखते हैं आपका एक क्वेश्चन, ठीक है, जो आपका थ्योरी से ही रिलेटेड है। इसके अंदर देखो हम समझेंगे कि potential difference आपका क्या होता है और electric potential आपका क्या होता है। तो देखिए, how much How much work is done in moving a charge of 5 coulomb from 90 volt to 100 volt. इसका मतलब आपका क्या हुआ कि एक चार्ज है आपका और उसका मैग्नीट्यूड कितना है आपका, 5 कूलम आपका मैग्नीट्यूड है। और जब वो चार्ज आपका मूव करेगा 90 वोल्ट से 100 वोल्ट पे, यानी कि 90 वोल्ट से जब 100 वोल्ट पे आपका जाएगा, तब वो कितना वर्क आपका परफॉर्म करेगा, ये आपको निकालना है इस क्वेश्चन में। अब जरा हम इसमें देखते हैं आपका, यहाँ पे आपको क्या गिवन है, देखो <coughs> यहाँ पे आपको गिवन है एक तो चार्ज, चार्ज का मैग्नीट्यूड कितना है, चार्ज आपको गिवन हुआ, charge it is equal to 5 coulomb का आपका क्या है, चार्ज है। अब यहां से आपका क्या गिवन है, 90 वोल्ट और 100 वोल्ट। इसका मतलब आपका क्या हुआ कि भाई लोअर पोटेंशियल आपका कितना है, इसमें लोअर पोटेंशियल है आपका 90 वोल्ट, लोअर का मतलब कम पोटेंशियल 90 वोल्ट है, और हायर पोटेंशियल आपका कितना है, हायर पोटेंशियल यहां पे आपको गिवन है 100 वोल्ट का, तो 100 वोल्ट का आपका पोटेंशियल हो गया। अब इसको हम बोलते हैं, इंडिविजुअल को हम बोलते हैं electric potential, और इन दोनों का जो आपका डिफरेंस आएगा उसको हम बोलेंगे potential difference. तो इन दोनों के डिफरेंस को आपका बोलते हैं potential difference. तो इन दोनों के बीच में आपका कितना डिफरेंस हो गया आपका, 100 minus 90, this is equal to 10 volt. तो 10 वोल्ट का आपका क्या है यहाँ पे potential difference है। अब जरा हम इसको सेल से समझते हैं। सेल के अंदर जैसे हम इसमें लिखते हैं भाई, यहाँ पे आपका क्या है, ये आपका पॉजिटिव है और ये आपका क्या है, नेगेटिव। तो पॉजिटिव और नेगेटिव का मतलब आपका क्या हुआ कि यहां पे आपका मान लीजिए 100 वोल्ट है और यहां पे आपका कितना है, 90 वोल्ट। इन दोनों का डिफरेंस आपका कितना हो गया, 10 वोल्ट। तो हम बताएंगे कि ये जो गिवन सेल है ये आपका कितने मैग्नीट्यूड का है, 10 वोल्ट का आपका सेल गिवन है, यानी कि इन दोनों के बीच में आपका potential difference कितना है, 10 वोल्ट है। तो इसको हम बोलेंगे आपका क्या, voltage. इसको कई बार हम क्या बोल देते हैं, voltage, या फिर हम इसको क्या बोल देते हैं, potential difference. इन दोनों के बीच का आपका जो डिफरेंस होता है वो हमें देखना होता है यहाँ पे। तो ये आपको क्लियर हुआ होगा कि electric potential आपका क्या होता है और potential difference आपका क्या होता है। potential difference इन दोनों का डिफरेंस और electric potential जो यहाँ पे आपका एक का होगा और दूसरे का आपका होगा। तो अब देखो यहां पे मैंने पॉजिटिव को 100 क्यों लिखा और नेगेटिव को 90 क्यों लिखा? पॉजिटिव का मतलब हम समझते हैं कि पोटेंशियल ज्यादा है, पॉजिटिव का मतलब आपका पोटेंशियल यहां पे क्या है, हायर पोटेंशियल है आपका। और नेगेटिव का मतलब हम समझेंगे कि यहां पे आपका कौन सा पोटेंशियल है, लोअर पोटेंशियल है सेल के अंदर। इस तरीके से हम इसको समझते हैं कि पॉजिटिव आपका हायर पोटेंशियल पे होगा और नेगेटिव आपका लोअर पोटेंशियल पे आएगा। अब जरा हम इस क्वेश्चन को आपका परफॉर्म करते हैं कि यहां पे आपका क्या निकलवाना चाह रहा है। अब क्वेश्चन देख लेते हैं आपका। तो यहां से work is done, work is done का मतलब how much work is done ये आपको निकालना है। तो जरा हम potential difference आपका लिखते हैं क्या होता है। Potential difference it is equal to work done by a charge. एक चार्ज कितना वर्क डन करता है ये आपका क्या होता है, potential difference. अभी अभी हमें, हमने देखा है। तो यहां से वर्क डन आपका कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा भाई potential difference इनटू चार्ज। और यहां से दोनों का potential difference कितना है आपका, 10 वोल्ट का आपका potential difference है यहां पे। तो इसको हम लिखेंगे 10 इंटू चार्ज आपका कितना है, 5 कूलम का आपने चार्ज लिखा हुआ है, 10 इंटू 5, और ये आपका देगा 50 जूल्स। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, 50 जूल्स। अब देखो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन हम यहां पे परफॉर्म करेंगे उनमें से कोई भी क्वेश्चन आपका ऐसा नहीं होगा जो आपका थ्योरी से रिलेटेड नहीं होगा। इसका मतलब जो भी आपका जो भी कंसेप्ट छूट जाता है थ्योरी के अंदर, उसको हम कोशिश करते हैं कवर करने की, किसमें, क्वेश्चन के अंदर। तो क्वेश्चन आप बराबर आपका देखते रहिए, समझते रहिए, तो आपको सारे कंसेप्ट आपके क्लियर होते जाएंगे। और मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपके जो मार्क्स होंगे यहां पे साइंस के अंदर 100 आउट ऑफ 100 आएंगे, कोई मार्क्स आपका नहीं कटेगा अगर आप हर एक चीज को बारीकी से समझते हैं। और क्वेश्चन जब भी आपका होगा, जैसे ये तो आपका थ्योरी के बीच में क्वेश्चन आ गया, अगर आपका क्वेश्चन आता है वैसे तो आपको करना क्या है उस क्वेश्चन के अंदर, आपको वहां पे पॉज कर देना है और उसके बाद में आपको पहले क्वेश्चन निकालना है और निकालने के बाद में फिर आपको सॉल्यूशन मैच करने के लिए पूरी वीडियो को देखना है। तो दोस्तों अब हम इसके बाद में आपका परफॉर्म करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन के अंदर देखिए दोस्तों क्या कहना चाह रहा है ये कि हाउ मच एनर्जी, कितनी एनर्जी इज गिवन, दी जाएगी टू ईच कूलम, हर कूलम के चार्ज को, यानी कि ईच कूलम का मतलब आपका हो गया कि चार्ज आपको देना चाह रहा है 1 कूलम का, एक कूलम का आपका कितना है यहां पे चार्ज है। Passing through a 6 volt battery, जो आपका पास करता है किससे, एक 6 वोल्ट की बैटरी से। अभी तक हमने सेल को देखा, सेल की रिप्रेजेंटेशन को देखा, अब हम इसमें देखते हैं आपका किसको, बैटरी को। जैसे अगर हम सेल आपका बनाएं तो सेल की जो आपकी रिप्रेजेंटेशन होगी ये आपकी क्या हो जाएगी, ये आपका मान लीजिए सेल है प्लस और माइनस। अब हर बार हम इसको प्लस और माइनस से तो रिप्रेजेंट करेंगे नहीं, है ना, हर बार ऐसा नहीं बनाएंगे हम, इसकी जगह आपका एक इलेक्ट्रिकल आपका आ, सिंबल आपका बनाते हैं, तो वो सिंबल आपका क्या रहेगा, देखो इसको हम इस तरीके से आपका रिप्रेजेंट कर देते हैं। जहां पे आपका पॉजिटिव होता है उसको बड़ा बना देते हैं, यानी कि उसको समझाते हैं वो आपका ज्यादा पोटेंशियल पे है, और माइनस जहां पे होगा उसको हम छोटा बना देते हैं, यानी कि ये आपका माइनस है, तो इसका मतलब यहां पे आपका क्या हो जाएगा, लोअर पोटेंशियल आपका हो जाएगा। तो ये प्लस और ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस। और ये आपका किसकी रिप्रेजेंटेशन है, this is the representation of, this is the representation of a cell. ये सेल की आपकी रिप्रेजेंटेशन हो गई। अब जरा हम इसमें देखते हैं बैटरी। बैटरी आपकी क्या होती है, तो बैटरी आपकी होती है, देखो पहले हम लिखेंगे बैटरी के बारे में। तो बैटरी आपकी क्या होती है, it is a combination of cells. ये कई सेल्स का आपका क्या होता है, कॉम्बिनेशन होता है। तो यहां से it is a combination of cells, कई सेल्स का आपका क्या हो जाएगा, कॉम्बिनेशन आपका हो जाएगा। यहां से आपका देखो, अगर आपका सेल्स इस तरीके से हैं, मान लीजिए तीन सेल आपके कनेक्ट हैं, तो तीन सेल को हम बनाने के लिए आपका काफी टाइम लगा देंगे। इससे बेटर आपका क्या होगा, हम इसको ऐसे रिप्रेजेंट करें, ये आपका हो गया एक सेल, ये आपका हो गया दूसरा सेल, ये आपका हो गया तीसरा सेल। तो तीन वो सेल को आपने रिप्रेजेंट कर दिया एक साथ, और इन सेल्स के कॉम्बिनेशन को हम क्या बोलेंगे आपका बैटरी। और ये आपके लगातार कनेक्ट होते हैं, तो यहां से ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, और ये आपका क्या हो जाएगा माइनस, और इसको हम क्या बोलेंगे बैटरी। अब यहां से इसको देखो, प्लस और माइनस बनाने में भी टाइम ज्यादा जा रहा है, है ना। अगर चार सेल होंगे तो और आपका एक और बनाना पड़ेगा, दस सेल होंगे तो बहुत ज्यादा आपका बनाना पड़ेगा। इससे बेटर है हम इसको कैसे रिप्रेजेंट करें, तो नेक्स्ट आपका देखते हैं what is the representation of battery. Representation क्या होगी बैटरी की, रिप्रेजेंटेशन ऑफ बैटरी, बैटरी की रिप्रेजेंटेशन आपकी इस तरीके से करेंगे। यहां पे आपका ये हायर पोटेंशियल वाला प्लस सेल का आपका सेम एज इट इज। अब इसके बाद में यहां पे आपका ऐसे, ये आपका थोड़ा छोटा बनाते हैं, ये आपका थोड़ा लार्ज बनाते हैं, और यहां पे आपका छोटे वाला ये आपका हो जाएगा माइनस। इस तरीके से हम रिप्रेजेंट कर, कर देते हैं आपका किसको, बैटरी को। तो बैटरी को सिंपल रिप्रेजेंटेशन करते हैं, यानी कि इस तरीके से आपने बता दिया कि ये आपका क्या है, कॉम्बिनेशन है आपका किसका, सेल्स का। तो ये आपकी हो गई किसके बारे में, बैटरी के बारे में। अब जरा हम इस क्वेश्चन में आते हैं, फिर आपका देखेंगे और हम इसमें क्या जान सकते हैं बैटरी के बारे में। तो इस क्वेश्चन के अंदर आपका क्या कह रहा है कि कितनी एनर्जी आपकी दी जाएगी हर कूलम्ब के चार्ज को जब वो 6 वोल्ट की बैटरी से आपका पास करेगा। तो ये हमें निकालना है। अब यहां से आपका देखो वर्क डन आपका क्या होता है, वर्क डन, वर्क डन ये आपका किसकी तरह होता है, ये आपकी एनर्जी की तरह ही होता है, ठीक है, क्योंकि दोनों की जो यूनिट होती है वो आपकी किसमें होती है, जूल्स के अंदर। दोनों की यूनिट आपकी किसमें रहेगी, जूल्स में आपकी यूनिट रहेगी। अब यहां से what is potential difference, potential difference आपका क्या होता है, potential difference is work done पर बाय ए चार्ज। एक चार्ज कितना वर्क करेगा उसको बोलेंगे आपका क्या, potential difference. अब जरा हम इसमें देख लेते हैं कि जब आपका एक कूलम्ब का चार्ज एक बैटरी से पास करेगा, इसका मतलब आपका क्या हुआ, ये आपकी बैटरी है और ये बैटरी का मैग्नीट्यूड आपका कितना है, इसको थोड़ा छोटा बनाएंगे, इस बैटरी का मैग्नीट्यूड आपका 6 वोल्ट का है, यहाँ पे प्लस और यहाँ पे आपका क्या है, माइनस। तो जब यहां से आपका चार्ज आपका पास करेगा यानी कि एक कूलम्ब का, तब आपकी कितनी एनर्जी मिलेगी, यानी कि हमें यहां से पता चला कि बैटरी आपकी की क्या होगी, बैटरी आपकी होगी एक एनर्जी का सोर्स, क्योंकि जब आपका चार्ज यहां से पास करके जाएगा तो इसको क्या मिलेगा आपका, इसको मिलता है आपका एनर्जी। तो इसका मतलब बैटरी आपकी क्या हो गई, बैटरी एक स्रोत हो गई किसका, एनर्जी का, या फिर हम कहें battery is a source of energy. तो यहां से नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या पता चला हमें कि battery is a source of energy. Battery आपका एनर्जी का क्या है, यहां पे सोर्स भी होता है, ठीक है, battery is a source of energy. अब इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका लिखते हैं potential difference it is equal to work done by charge आपने लिखा। अब वर्क डन को हम क्या लिख सकते हैं, एनर्जी आपका रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहां से energy it is equal to potential difference into charge, ये आपका आ जाएगा। potential difference आपका कितना है यहाँ पे, potential difference आपको गिवन है 6 वोल्ट, या फिर voltage आपका कह सकते हैं potential difference को। तो potential difference आपका 6 है और चार्ज आपका कितना है 1, यहां से आपका क्या आ जाएगा 6 जूल्स। इतनी एनर्जी आपकी क्या होगी, ये आपके चार्ज को देगा जब वो चार्ज इसके थ्रू पास करेगा। तो ये हमें यहां से पता चला। <clears throat> अब, अब देखो ये तो हमने निकाला कि भाई आपकी voltage आपका निकाल लिया, आपने एनर्जी निकाल ली, वर्क डन आपने निकाल लिया, चार्ज आपसे आपका रिलेट कर दिया। अब हम इसमें देखते हैं कि क्या हमने जो पढ़ा है, यानी कि अभी तक हमने क्या पढ़ा है, potential difference को पढ़ा है, क्या हम उसको किसी डिवाइस से मेजर कर सकते हैं या नहीं, तो इसके बारे में आइए अब हम आगे जानते हैं। अब दोस्तों हम इसमें देखेंगे कि potential difference को हम मेजर कर सकते हैं या नहीं। अगर हम कर सकते हैं तो किससे करेंगे आपका, ये जरा हम देखते हैं। तो यहां से potential difference, potential difference या फिर हम इसको बोलते हैं आपका voltage, potential difference बोले या फिर आपका voltage बोले, इज मेजर्ड, ये मेजर की जा सकती है। और किससे मेजर की जाती है? Is measured by using voltmeter. Voltmeter से हम इसको मेजर कर सकते हैं। Voltage मीटर, इसका मतलब वोल्ट मीटर, तो इससे हम क्या करेंगे, voltage को मेजर करेंगे। ठीक है, अब वोल्ट मीटर को हम कहां पे कनेक्ट करते हैं जिससे कि आपकी voltage को मेजर किया जा सके, ये जरा हम देख लेते हैं इसमें। तो इसके लिए हम बनाते हैं आपका एक सेल। यहां से मान लीजिए आपने एक सेल बनाया, तो ये आपका हो गया सेल की रिप्रेजेंटेशन, ये पॉजिटिव और यहां पे आपका क्या है, नेगेटिव है। तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव हुआ। अब वोल्ट मीटर को कहां पे कनेक्ट किया जाए जो कि इसकी voltage को मेजर करके बता सके, तो ये हमें पता भाई इन दोनों के अंदर आपका क्या होगा, कुछ potential difference होगा। अब इस potential difference को वोल्ट मीटर मेजर करता है। अब पहले तो हम देख लेते हैं वोल्ट मीटर की रिप्रेजेंटेशन क्या होती है। तो वोल्ट मीटर आपका रिप्रेजेंट किया जाता है ऐसे, जैसे मान लीजिए यहां पे आपने वोल्ट मीटर को कनेक्ट किया इसके अक्रॉस, तो ये आपका रिप्रेजेंट करेंगे वी से। बिल्कुल सिंपल रिप्रेजेंटेशन आपकी है, वी से इसको सिंपल हम क्या कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब वोल्ट मीटर के थ्रू जब इसको हम कनेक्ट करेंगे तो वोल्ट मीटर के थ्रू आपका क्या होगा, फ्लो ऑफ चार्ज होगा। इसका मतलब चार्ज आपका कहां से जाएगा, यहां से आपका चार्ज जाएगा, यहां से आपका चार्ज आना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि यहां पे आपकी ज्यादा कंसंट्रेशन है इलेक्ट्रॉन्स की और पॉजिटिव के ऊपर लोअर कंसंट्रेशन है किसकी, इलेक्ट्रॉन्स की। जब भी हम चार्ज की बात करते हैं तो हम हमेशा आपके नेगेटिव चार्ज की ही बात करेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स आपके मूव कर सकते हैं, प्रोटॉन्स तो आपके क्या होते हैं, स्टेशनरी। तो इसका मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव, यहां से आपका फ्लो किसका हुआ, इलेक्ट्रॉन्स का। किसके थ्रू हुआ, एम आपके वोल्ट मीटर के थ्रू आपका हो गया। तो इसका मतलब ये जो आपका, आ, वी आपने बनाया है, ये आपका वो डिवाइस है जिसको हमने कनेक्ट कर दिया किसके क्रॉस, बैटरी के क्रॉस। अब जरा हम इसको समझते हैं कि यहां पे ही क्यों कनेक्ट किया। ये देखिए आप, मान लीजिए, इसके लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं पहले। मान लीजिए ये आपका एक रोड है, ये रोड है और यहां पे आपका शहर है, सिटी, या फिर आप समझ सकते हो आपका गांव जहां पे भी आप रहते हैं, सिटी या विलेज। मान लीजिए ये सिटी या फिर आपका क्या हो जाएगा, विलेज हो जाएगा। अब दोनों तरफ आप पे क्या है, सिटी है, यहां बीच से आपका क्या जा रहा है, एक रोड आपका जा रहा है। अब यहां पे रोड के अंदर आपका क्या होगा, जैसे अगर आपका शहर है तो वहां पे आपका कुछ ना कुछ स्ट्रीट वेंडर्स, जिसको आप बोलते हैं रेडी वाले जो होते हैं, वो आपके रेडी लगा के रखते हैं, या फिर आपकी कोई गाड़ी खड़ी हुई मिलती है, या फिर आपका ट्रैफिक जाम मिल जाता है। इन सभी चीजों से बचने के लिए हम क्या बनाते हैं, एक बाईपास रोड बनाते हैं, जिसको कि सीधा जाना होता है, यानी कि सिटी के बाहर जाना है। भाई कोई यहां से आ रहा आपका, बाहर से अगर कोई आया और इसको बाहर जाना है सिटी से, तो क्या करेगा वो, वो आपका बाईपास रोड ले लेगा जिससे कि उसका टाइम बच जाए। तो इसका मतलब यहां से वो क्या करेगा, आपका एक बाईपास रोड ले लेगा। ये मान लीजिए आपने एक रोड बनाया और ये रोड आपका यहां पे कनेक्ट है आगे, तो ये आपका क्या हो गया, एक बाईपास रोड हो गया। तो वो क्या करेगा आपका, इस बाईपास रोड के थ्रू आपका आ जाएगा, जिससे कि उसका टाइम क्या हो जाएगा, बच जाएगा। इस तरीके से ये आपका कौन सा रोड है, ये रोड है आपका बाईपास रोड। और पहले वाला जो रोड था ये आपका कौन सा रोड था, ये रोड था आपका सिटी रोड। तो वो क्या करेगा आपका, सिटी रोड को छोड़ के बाईपास रोड से जाने की कोशिश करेगा। तो इसका मतलब वो आपका मूव करेगा यहां से, और यहां से वो आपका क्या कर जाएगा, एग्जिट कर जाएगा, जहां पे आपको वापस, जहां पे उसको वापस जाना है वहीं पे वापस आ जाएगा। अब जरा हम इसमें देखते हैं कि ये आपका हुआ क्या एक्चुअल में, इसको हमने कैसे, अ, आपका समझाया कि ये आपका क्या कंसेप्ट है और ये वाला क्या कंसेप्ट है, उसको जरा देखिए। ये जो आपका सिटी वाला रोड है इसको हम समझते हैं, ये आपका क्या है, एक आपका बैटरी है, या फिर आपका इसको समझ सकते हैं सेल है, ठीक है, या फिर आपका वो डिवाइस है जिसके अक्रॉस आपको क्या मेजर करना है, voltage को मेजर करना है, ठीक है। तो यहां से आपका क्या किया, यहां पे आपने वो डिवाइस लगा दिया, यानी कि इस पोजीशन पे वो डिवाइस कनेक्ट है। ये जो आपको नजर आ रहा है यहां पे, जहां पे सिटी है यहां पे आपका क्या है, वो डिवाइस कनेक्ट है जिसके अक्रॉस आपको voltage मेजर करनी है। अब हमने क्या किया, जो ये बाईपास रोड है ये आपका किसकी तरह काम कर रहा है, वोल्ट मीटर की तरह काम कर रहा है। ये किसकी तरह काम कर रहा है, वोल्ट मीटर की तरह। अब इसके अक्रॉस जितना भी आपका क्या होगा, voltage ड्रॉप आपका होगा, उसको जो भी हम यहां बाईपास के अक्रॉस आपका कनेक्ट करेंगे वो आपका मेजर करके बता देगा कि कितना आपका क्या है, voltage ड्रॉप हुआ है यहां पे। तो इस तरीके से हम यहां पे कह सकते हैं कि जब भी आपको voltage कनेक्ट मेजर करनी होती है तो हम वोल्ट मीटर को किसी भी डिवाइस के अक्रॉस लगाते हैं। इसको बोलते हैं अक्रॉस, इसको क्या बोलते हैं, अक्रॉस, ठीक है। तो हम वोल्ट मीटर को कहां पे कनेक्ट करने करते हैं आपका, voltmeter is connected, voltmeter is connected across an electrical device to measure voltage. क्या मेजर करने के लिए आपका voltage को मेजर करने के लिए हम उसके अक्रॉस इसको कनेक्ट करते हैं। यहां से हमने समझा इसको। अब देखिए इसका मतलब आपका क्या हुआ, ये एक रोड हुआ, ये दूसरा रोड हो गया, और ये दोनों आप पे क्या कर रहे हैं, यहां पे आके मिल रहे हैं। तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि जो आपका बाईपास रोड है वो आपका सिटी रोड के किसमें है, पैरेलल में है। इसका मतलब आपका क्या हुआ कि वोल्ट मीटर को हम कहां पे कनेक्ट करते हैं, आपका पैरेलल के अंदर आपका कनेक्ट करेंगे। तो यहां से नेक्स्ट पॉइंट हम इसमें लिख सकते हैं कि it is connected in parallel, voltmeter is connected in parallel. ये कहां पे कनेक्ट होता है? हमेशा पैरेलल के अंदर आपका कनेक्ट होता है। तो ये हमने समझा किसके बारे में, वोल्टमीटर के बारे में। आइए अब हम और जानने की कोशिश करते हैं इसमें। देखो दोस्तों, इसके अंदर अगर आप सेल आपने बनाया यहाँ पे और सेल के अक्रॉस अगर आपने कनेक्ट कर दिया है किसको, आपके वोल्टमीटर को, ठीक है। तो वोल्टमीटर के थ्रू आपका क्या होगा, हमने बताया फ्लो ऑफ चार्ज होगा यहाँ पे। अब क्वेश्चन ये उठता है कि क्या आपका चार्ज सारा का सारा सारा चार्ज आपका चला जाएगा, है ना, या फिर कुछ चार्ज आपका जाएगा। तो वो देखो आपका किस पे डिपेंड करता है। यहां पे आपका क्या होता है, एक टर्म आपकी आती है रेजिस्टेंस, या फिर हम इसको समझें कि जब आपकी गाड़ी बाईपास से आपकी जा रही थी तो बाईपास पे आपके क्या थे, पुलिस के बैरियर थे, वहां पे उसका टाइम खराब हो गया, है ना। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, यहां पे भी ऐसा ही होगा, जब आपका बाईपास का रास्ता कोई भी चीज लेती है तो वहां पे कोई ना कोई बैरियर या फिर कुछ और आ जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं कि उसकी जो स्पीड है वो आपकी क्या हो गई, कम हो गई, और टाइम उससे क्या हो गया, खराब हो गया। तो इसका मतलब अब यहां पे भी आपका सेम ऐसे ही रहेगा। जब आपने वोल्टमीटर को यहां पे कनेक्ट किया तो वोल्टमीटर भी आपका एक बैरियर की तरह होगा जो कि चार्ज का फ्लो होने से रोकेगा, और इस बैरियर को हम बोलते हैं आपका रेजिस्टेंस। यहां पे क्या बोलेंगे आपका रेजिस्टेंस, यानी कि रेजिस्टेंस आपका वो होता है जो फ्लो ऑफ चार्ज को अपोज करता है, मतलब रो-, आगे बहने के लिए रोकता है। ये आपका हो गया रेजिस्टेंस। इसको हम बाद की क्लासेस में आपका डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम इस वोल्टमीटर के बारे में आते हैं। इस वोल्टमीटर का जो रेजिस्टेंस होता है, यानी कि इसका जो पोटेंशियल बैरियर होता है वो आपका बहुत ही ज्यादा होता है। यानी कि इसका मतलब हम यहां से कह सकते हैं in case of ideal voltmeter, अगर वोल्टमीटर आपका आइडियल है, आइडियल वैसे आपकी कोई चीज नहीं होती, लेकिन अगर आपका वोल्टमीटर क्या है, आइडियल है, इट्स इंटरनल रेजिस्टेंस, इसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस होगा यानी कि इसका खुद का जो पोटेंशियल बैरियर होगा इज इनफाइनाइट। ये क्या हो जाएगा आपका, इनफाइनाइट आपका पोटेंशियल बैरियर, यानी कि रेजिस्टेंस आपका इन्फिनिटी हो जाएगा। ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि in case of ideal voltmeter internal resistance will be infinite, ठीक है। या फिर हम इसको बोलें in case of practical voltmeter, अगर वोल्टमीटर आपका प्रैक्टिकल है, its internal resistance, its internal resistance will be, will be very large. इसको हम देखेंगे आपका आगे की क्लासेस में, लार्ज स्मॉल ये क्या-क्या होते हैं आपके इस त-, और कैसे आपका इसको एनालाइज किया जाता है, ये हम पढ़ेंगे जब आपका रेजिस्टेंस देखेंगे तब, है ना। अभी फिलहाल हम इसको वोल्टमीटर के बारे में देख रहे हैं, तो वोल्टमीटर को हम आपका ऐसे कनेक्ट करते हैं। अब जरा हम और जान लेते हैं, रेजिस्टेंस जो मैंने अभी आपको बता दिया उसकी जो रिप्रेजेंटेशन होती है वो आपकी कुछ ऐसी रहती है। ये आपका हो गया क्या, एक रेजिस्टेंस, ठीक है। अब रेजिस्टेंस के अक्रॉस हम किसको कनेक्ट करते हैं हमेशा, वोल्टमीटर को, क्योंकि मैंने आपको बताया voltmeter is connected across an electrical device to measure voltage. Across का मतलब पैरेलल, तो यहां से ये आपका हो गया पैरेलल, ये वोल्ट रेजिस्टेंस के समांतर पाथ है। एक और पाथ अगर हम इसमें बना दें तो उसको बोलते हैं आपका समांतर पाथ, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम अक्रॉस। अब देखो वोल्टमीटर को हम हमेशा ऐसे आपका कनेक्ट करेंगे। अब जब यहां पे ये आपने वोल्टमीटर बनाया तो इस वोल्टमीटर का जो रेजिस्टेंस होगा, इंटरनल रेजिस्टेंस, ये आपका क्या हो जाएगा, दिस अप्रोचेस टू इन्फिनिटी। इसका मतलब होता है ये। और कैसे कनेक्ट करते हैं हमेशा, पैरेलल में। जैसे यहां पे आपने किसमें कनेक्ट किया, पैरेलल में, इसके सामने आपने कनेक्ट किया, ऐसे ही इसके सामने हम कनेक्ट करेंगे आपका किसको, वोल्टमीटर को। तो इस तरीके से आपका होता है वोल्टमीटर। अब हम नेक्स्ट क्लासेस में आपका जानेंगे कि आपका करंट क्या होता है और किस तरीके से करंट फ्लो करता है और आपका रेजिस्टेंस क्या होता है, ये हम आगे की क्लासेस में आपका देखेंगे। ये आपका हुआ किसके बारे में, electric potential के बारे में।